मरकुस ब्रचित सुसमचार सात्वा अध्याय तब फरीसी और कई एक शास्त्री जो यरुशलेम से आये थे उसके पास इखटे हुए और उन्होंने उसके कई एक चेलों को अशुध अर्थात बिना हात धोय रोटी खाते देखा क्योंकि फरीसी और सब यहुदी पुरुणियों के रीती पर चलते हैं और जब तक भली भाती हात नहीं धो लेते तब तक नहीं खाते और बजार से आकर जब तक सनान नहीं कर लेते तब तक नहीं खाते और बहुत सी और बाते हैं जो उनके पास मानने के लिए पहुचाई गई हैं जैसे कटोरो और लोटो और तामबे के बरतनों को धोना माझना इसलिए उन फरीसियों और शास्त्रियों ने उससे पूझा कि तेरे चेले क्यों पूरिनियों की रीती पर नहीं चलते और बिना उसने उनसे कहा कि अशाया ने तुम कपटियों के विश्य में बहुत ठीक भविश्द्वानी की जैसा लिखा है कि ये लोग होटों से तो मेरा आदर करते हैं पर उनका मन मुझ से दूर रहता है और वे व्यर्थ मेरी उपासना करते हैं क्योंकि मनुश्यों की आग्याओं को धर्मों पदेश करके सिखाते हैं क्योंकि तुम परमेश्वर की आग्या को टाल कर मनुश्यों की रीतियों को मानते हो और उसने उनसे कहा तुम अपनी रीतियों को मानने के लिए परमेश्वर की आग्या कैसी अच्छी तरह टाल देते हो क्योंकि मूसा ने कहा है कि अपने पिता और अपनी माता का आदर कर, और जो कोई पिता वो माता को बुरा कहे, वे अवश्य मान डाला जाये। परन्तु तुम कहते हो कि यदि कोई अपने पिता वा माता से कहे कि जो कुछ तुझे मुझसे लाप पहुच सकता था वे कुर्बान अर्था संकल्प हो चुका तो तुम उसको उसकी पिता वा उसकी माता की सिवा करने नहीं देते। इस प्रकार तुम अपनी रीतियों से जिन्हें तुमने ठहराया है परमेश्वर का वचन टाल देते हो और ऐसे ऐसे बहुत से काम करते हो और उसने लोगों को अपने पास बुला कर उनसे कहा तुम सब मेरी सुनो और समझो ऐसी तु कोई वस्तु नहीं जो मनुष में बाहर से समा कर अशुद करे परंतु जो वस्तु मनुष के भीतर से निकलती है वे ही उसे अशुद करती है यदि किसी के सुनने के कान हो तो सुन ले जब वे भीड के पास से घर में गया तो उसके चेलों ने इस द्रश्टान्त के विश्य में उससे पूछा उसने उनसे कहा क्या परंतु पेट में जाती है और संडास में निकल जाती है यह कहकर उसने सब भोजन वस्तों को शुद ठराया फिर उसने कहा जो मनुष में से निकलता है वही मनुष को अशुद करता है क्योंकि भीतर से अर्थात मनुष के मन से बुरी-बुरी चिंता, व्यभिचार, चोरी, हत्या, परस्त्री गमन, लोब, दुष्टता, छल, लुच्पन, कुदरश्ती, निंदा, अभिमान और मुर्खता निकलती हैं यह सब बुरी बातें भीतर ही से निकलती हैं और मनुष को अशुद करती हैं फिर वे महां से उठकर सूर और सैदा के देशों में आया और एक घ अशुद आत्मा थी, उसकी चरचा सुनकर आई और उसके पाउं पर गिरी, यह यूनानी और सरुफीनी की जाती की थी, और उसने उससे बिंती की की मेरी बेटी में से दुष्टात्मा निकाल दे, उसने उससे कहा पहले लड़कों को तुप्त होने दे, क्योंकि लड़कों की रोटी लेकर कुटों के आगे डालना उचित नहीं है, उसने उसको उत्तर दिया, कि सच है प्रभू, तो भी कुटे भी तो मेच के नीचे बालकों की रोटी का चूर चार खा लेते हैं, उसने उससे कहा, इस बात के कारण चली जा, दुष्टात्मा तेरी बेटी में से न कलकर दिक पुलिस देश से होता हुआ, गलील की जील पर पहुंचा, और लोगों ने एक बहरे को जो हकला भी था, उसके पास लाकर उससे बिंती की, कि वे अपना हाथ उस पर रखे, तब वे उसको भीड से अलग ले गया, और अपनी उंगलियां उसके कानों में डाली, और थूप कर उसकी जीब को छुआ, और स्वर्ग की ओर देकर आह भरी, और उससे कहा, इफ़तह अर्थात खुल जा, और उसके कान खुल गए, और उसकी जीब की गांट भी खुल गई, और वे साफ साफ बोलने लगा, तब उसने उन्हें चिताया कि किसी से ना कहना, परंतु जितना उसने उन्हें चिताया, उतना ही वे और परचार करने लगे, और वे बहुती आश्चर में होकर कहने लगे, उसने जो कुछ किया, सब अच्छा किया है, वे भैरों को सुनने की, और गूंगों को बोलने की शक्ति देता है।